ओम सिरी गनी सायनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चेनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक दिसंबर शुक्रवार के रासी फल के बारे में कि हद इन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए सुकरवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों घर परिवार में आज कोई सुब कार्य संपन होनी की संभावना बन रही है परिवार में आज उत्सव का माहौल हो सकता है संतान पक्ष को लेकर आज आपकी चिंताएं दूर हो सकती है तथा आपको किसी प्रिकार का कोई सेहूबी प्राप्त होनी की आज संभवना अच्छी बन सकती है ऐसे में सोची समझी रणनीती के तहद कारे करें जिससे घर में आपका कद बढ़ सके दोस्तों साति सात आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसलिए अपने कारे पर पूरी तरह से आज ध्यान केंदरित रखें कहीं पुंजी निवेस करना फायदेबंद साबित हो सकता है विद्यार्तियों को पृतियों किता संबंदित परिक्षा में उचित परिणाम आज हासिल होंगे दोस्तों आज आपके सभी काम आसानी से संपन होने से मन में प्रसनता और ताजगी बनी रहेगी अचानक से कोई आर्थिक समस्या हल होने से अपने आपको तनाव मुक्त आज आप महसूस करेंगे इस समय ग्रह इस्तिती आपके व्यक्तित्व को प्रभाव साली बना रही है घर तता समाज में आपको अपनी योगता द्वारा मान सम्मान प्राप्त होगा धर्मिक वे आध्यात्मिक छेत्र में आपका आज विसेस रुजहन रहेगा इनकी वज़े से आपकी सोच अधिक शका प्राह की अपेक्षा अपनी योगता और छमता पर अधिक विश्वास करें दोस्तों आज का दिन आपके सपने और महत्व कांचाओं को पूरा करने का है पूरे मनुयोग से अपने कार्यों के प्रति आज आप समर्पित रहें साति-शात प्रॉपर्टी से संबंदित रुक दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों अनावशक किसी तरह का आज विवाद उत्पन होने की संभावना बन रही है किसी अन्य व्यक्ति की वज़े से घर में आज तनाव का माहुल हो सकता है धन अचल संपत्ति को ले करके यदा कदा उतार चड़ाव उत्पन होने की भी संभावना होती है तो उससे भी आज आज आप दूर रहने का प्रियास करें आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तों कभी कभी आलस की वज़े से आपके कारों में रुकाबट आ सकती है ध्यान रखें कि थोड़ी सी लापर दोस्तों साथ साथ आपको एक बात का विसे सुरूप से यह भी धियान रखना है कि कई बार कठोर वानी से अकसर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन हो जाती है इसलिए अपनी बोलचाल का लहजा नरम रखें काम की अधिक्ता का भी प्रबाव आपकी सेहत पर पड़ सक सकता है इसलिए लगातार आराम भी लेते रहें दोस्तों एगो और अति आत्म विश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है इन पर आप काबू बना कर रखें क्योंकि इस वज़े से कुछ लोगों के साथ संबंद आज आपके खराब हो सकते हैं फौन और मित्रों के सा साथ अपना समय व्यर्थ ना करें साथिसाथ किसी बाहरी व्यक्ती के हस्त सेप की वज़े से कुछ तनाव उत्पन हो सकता है और घर के बड़े बुजरगों का अपमान होने की भी आशन का है साथिसाथ आज खर्चों की भी अधिकता के कारण बजट भी गड़बडा सकता ह थोड़ा साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों पती पतनी के आपस में मधूर संबंद रहेंगे वेस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकानना घर के वातावरन को और भी खुस नुमा बनाएगा पर आज कोई अच्छा रिस्ता आ सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों पिछले कुछ दिनों से जिन बिजनिस पार्टियों से अच्छी बात चीत चली आ रही है आज उनके ब स्कून रहेगा वेवसायक इस्थल पर आज आपका रुत्वा बना हुआ रहेगा कर्मचारियों का अपने कारेक के प्रती पूरी तरह से समणपन भाव रहेगा जिसकी वज़े से काम समय पर आज आपको पूरे प्रतीत होते हुए नजर आएंगे साथ साथ प्रॉपर्टी के वेवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होनी की संभाव ना हैं साथ ही पबलिक डीलिंग में आज आपको मुनाफा होगा नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों को कोई ओफिस्यल यात्रा आज करनी पड़ सकती है मीडिया तथा मार्केटिंग संबंदित वेवसाय से जुड़े लोग आज बहतरे इन उपलब्दियां प्राप्त कर सकते हैं इसलिए अपने संपर्क सूत्रों के साथ जादा से जादा समय व्यतित करें दोस्तो आज आज आपको कारचित्र में मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम हासिल होंगे जिसकी बज़े से आपका मन भहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी समय ठकान और कमजोरी महसूस हो सकती है इसके लिए आप अपने खानपान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथ साथ आज आप आरवेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें आपके लिए अच्छ रहेगा दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छ रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद श्री लक्षमी नारायन के मंदिर में जाकर इत्र कादान करें या दोस्तो और अपनी मनो कामने मांगें या दोस्तो इस प्रिकार इत्र कादान करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो भी आपके जीवन में परिशन्य चल ले जाएंगे दोस्तों मालक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जे मालक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद